हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे molecular mechanism of skeletal muscle contraction. Skeletal muscle contraction के लिए मैकेनिज्म जो मोस्ट एक्सेप्टेड मैकेनिज्म है वो दी गई है sliding filament theory. It is given by scientist Huxley. Sliding filament क्यों बोला इसमें? क्योंकि इसमें क्या हो रहा है, एक्टिन और मायोसिन आपस में क्रॉस ब्रिजेस बनाते हैं और जो एक्टिन होता है वो मायोसिन के ऊपर ऐसे स्लाइड करता है। That's why because of this sliding this is known as sliding filaments theory. अब यहाँ आप देखें कि ये है जेड लाइन, जेड लाइन से अटैच होता है हमारा एक्टिन। ये मॉलिक्यूल एक्टिन मॉलिक्यूल्स हैं, ओके। ये मॉलिक्यूल है आपके थिक फिलामेंट या मायोसिन के मॉलिक्यूल्स होते हैं। यहाँ पे मायोसिन फिलामेंट है, थिक फिलामेंट है। तो यहाँ पे जो आपका मायोसिन का, ये मायोसिन मॉलिक्यूल है थिक फिलामेंट का, इस मायोसिन मॉलिक्यूल में जो मायोसिन के मॉलिक्यूल हैं वो इस तरीके से अटैच रहते हैं कि इनके हेड आपके बाहर निकले रहते हैं इस तरीके से, और ये हेड इस मायोसिन के, इस एक्टिन के साथ में अटैच होते हैं और वो बनाते हैं क्रॉस ब्रिजेस। और ये जिस, जैसे सपोज करिए इस पॉइंट पे ये जो आपका हेड है यहाँ पर अटैच हुआ, तो ये क्या करेगा, इनको साथ में अपने साथ में ऐसे स्लाइड करेगा, दोनों साइड के इधर के इधर स्लाइड होंगे, इधर के इधर स्लाइड होंगे। यानी जैसे आपका जेड और जेड लाइन के बीच में इसको हम बोलते हैं सार्कोमियर, और ये सेंटर ऑफ सार्कोमियर है। तो जब ये स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी होती है, जब आपका मायोसिन एक्टिन के साथ अटैच होता है तो ये इनको अंदर की तरफ स्लाइड करता है। तो ये हेड इस तरीके से मूव करता है कि सपोज करिए ये आपका एक्टिन है और ये आपका मायोस, ये आपका एक्टिन है और ये मायोसिन का हेड है। तो मायोसिन का हेड अटैच होता है, उसके बाद एक ये पावर स्ट्रोक देता है। जब ये पावर स्ट्रोक देता है तो आपका ये मायोसिन मॉलिक्यूल इसके साथ मूव, सॉरी एक्टिन मॉलिक्यूल इसके साथ मूव होता है। ये हमारा मायोसिन का हेड है और ये हमारा एक्टिन है, तो ये यहाँ पर अटैच होता है, इसको साथ में स्लाइड किया, फिर ये वापस जाता है, फिर ये दूसरे मॉलिक्यूल से अटैच होता है, फिर इसको स्लाइड करता है, फिर ये वापस जाता है और यहाँ पे दूसरे मॉलिक्यूल से अटैच होता है। मतलब आप ऐसे इस तरीके से मूवमेंट होता है। तो जो हमारा मायोसिन मॉलिक्यूल है वो तो वहीं का वहीं रहता है, लेकिन एक्टिन आपस में मतलब near to this centre of this sarcomere ऐसे आप स्लाइड करता है, तो इसलिए इसको हम बोलते हैं स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। और इसमें क्रॉस ब्रिज कौन बनाता है? Head of myosin makes the cross bridges with the actin, okay. और इसमें से कौन सा बैंड चेंज होता है, कौन सा बैंड चेंज नहीं होता। तो थिक फिलामेंट का जो, जहां तक थिक फिलामेंट है उसको हम ए बैंड कहते हैं, जो थिन फिलामेंट है इसको हम आई बैंड कहते हैं। तो आप देखेंगे ये पहली पोजीशन है रेस्टिंग कंडीशन, ये मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन है, जिसमें क्या क्या हो रहा है, Z lines are coming closer, ये जेड लाइन्स हैं, दे आर कमिंग क्लोजर। और क्या हो रहा है, आप अगर ध्यान से देखेंगे तो ये जो चीज़ है A band, it is not going change, तो A band doesn't change during the muscle contraction. लेकिन आई बैंड को देखेंगे, पहले इतना था, अब ये इतना हो गया, यानी कि I band change, A band not change, I band become smaller. Okay, and what about H zone? H zone कौन सा होता है? जिस जो थिक फिलामेंट का या ए बैंड का वो सेंट्रल पोजीशन जिसमें कि थिन फिलामेंट नहीं होते, यहाँ पर थिन नहीं है, सिर्फ थिक फिलामेंट है, मायोसिन फिलामेंट है। तो जब वो ए बैंड का वो सेंट्रल पोर्शन लाइटर होता है, जो कि जिसमें एक्टिन फिलामेंट नहीं है, उसको हम एच कहते हैं। लेकिन यहाँ देखो जब ये पास पास आएंगे तो एच कम होता चला जाएगा, कम होता चला जाएगा, और मैक्सिमम कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में एच बैंड डिसअपियर हो जाएगा। तो H band also become shorter and finally it disappear. Okay, now ये एक्चुअल में ये जो, जो आपका मायोसिन का हेड है और एक्टिन है, इनके बीच में जो स्लाइडिंग हो रहा है, ये एक्चुअली में क्या हो, किस तरीके से होता है, इसको हम मॉलिकुलरली समझेंगे। इस थ्योरी को हम स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी कहते हैं, इसको हम क्रॉस ब्रिजेस थ्योरी कहते हैं, क्योंकि इसमें क्रॉस ब्रिज बनते हैं और डिटैच होते हैं, नहीं अटैच होते हैं, डिटैच होते हैं, बनते हैं, बिगड़ते हैं, तो इसलिए इसका नाम क्रॉस ब्रिजेस थ्योरी है। और इसका नाम रैकेट थ्योरी इसलिए कि रैकेट की तरह से ही काम करता है, जैसे रैकेट हम काम, रैकेट काम करता है उस तरीके से काम करता है। तो हम इसको मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म समझने के लिए यहाँ पर इस डायग्राम को समझेंगे। इसमें आप देखेंगे ये है हमारा मायोसिन मॉलिक्यूल, थिक फिलामेंट जिससे बना होता है मायोसिन मॉलिक्यूल से। मायोसिन मॉलिक्यूल का टेल है, यहाँ पर हिंज पोर्शन होता है ये वाला, और ये होता है हेड आपका। हेड कितने होते हैं? दो हेड होते हैं, two globular head in the myosin molecules. ये हमारी जेड लाइन है और ये हमारा एक्टिन का मॉलिक्यूल है। अभी जो हमने पढ़ा कि ये इस तरीके से जेड लाइन है, यहाँ से एक्टिन आ रहा है, यहाँ से एक्टिन आ रहा है, और मायोसिन का हेड इसके साथ में स्लाइडिंग करके इसको पास पास लेकर आएगा। अब कैसे लेके आएगा ये देखना है। ये कंडीशन हमारी रेस्टिंग कंडीशन है। रेस्टिंग कंडीशन में मायोसिन के हेड से एटीपी अटैच हो जाता है और ये एटीपी मायोसिन के हेड में क्योंकि एटीपीएज एक्टिविटी होती है, यानी एटीपी को हाइड्रोलाइज करने की एक्टिविटी होती है, तो ये एटीपी ब्रेक हो जाता है एडीपी एंड पीआई में। लेकिन ये एडीपी और पीआई यानी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, ये दोनों वहीं पर हेड में ही अटैच होते हैं, और जब ये ऐसे एटीपी, एडीपी और पीआई में टूटता है तो आपका जो हेड है वो हिंज पर ट्विस्ट होता है, रोटेट होता है कह सकते हो। So head become twist at the hinge, so that what happen, that head with the full, uh, with the other portion of the myosin molecule, head comes at 90 degree, यानी कि हेड जो आपका 90 डिग्री में आ गया रोटेशन के बाद। और इस कंडीशन को हम बोलते हैं energised state of the myosin head. और ये कौन सी कंडीशन है? ये रेस्टिंग कंडीशन है, मसल अभी रिलैक्सिंग पोजीशन में है।
अब इससे फ़ायदा क्या है? इससे फ़ायदा ये होता है कि हेड से अटैच तो नहीं है, हेड से एक्टिन अटैच नहीं है, लेकिन affinity towards the actin becomes more in this energized condition. यानी एफिनिटी क्या होता है? लव, यानी अटैच होने की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा है इस टाइम पर। और हेड की इस पोजीशन को हम बोलते हैं cooked position of the head और energized state of the myosin head. Understand? अब ये इसके साथ अटैच क्यों नहीं हो पा रहा है? ये हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि एक्टिन फिलामेंट्स के ऊपर ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन, इसको उसकी जो एक्टिन पे जो एक्टिव साइट्स हैं, सपोज करिए यहाँ पर एक्टिव साइट्स हैं, ये एक्टिव साइट्स आपकी actin and, uh, sorry the troponin and tropomyosin से कवर्ड होती है, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हो। ये एक्टिन का मॉलिक्यूल है, इस एक्टिन के मॉलिक्यूल पर ये एक्टिव साइट है for the binding of myosin head, okay. और ये हमारा मायोसिन का मॉलिक्यूल है, मायोसिन के मॉलिक्यूल से हेड हमेशा बाहर को निकले रहते हैं, इनकी एक पोजीशन होती है कि टेल ऐसे और बाहर थोड़ा सा हेड निकले हुए, लेकिन ये इससे बाइंड नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि इस पे एक तो ये ट्रोपोमायोसिन जो ब्लू मैंने दिखाया ये ट्रोपोमायोसिन है, ये इसको कवर करके रखता है इसकी एक्टिव, अ, बाइंडिंग साइट्स को, और इसके ऊपर ट्रोपोनिन होता है जिसकी तीन सब यूनिट होती हैं, वो इन दोनों जो है ट्रोपोनिन, ये हमारा है ब्लू वाला ट्रोपोमायोसिन और ये हमारा है ट्रोपोनिन। तो troponin and tropomyosin both are regulatory protein. ये दोनों ट्रोपोनिन भी ट्रोपोमायोसिन भी किसको कवर करके रखते हैं? Active sites of actin molecule. ये एक्टिव साइट्स किसके लिए हैं? For binding of myosin head, क्योंकि मायोसिन के हेड को यहां पर अटैच होना है फाइनली, लेकिन ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन इसने इसको कवर करके रखा हुआ है, ठीक है। अब जब एक्शन पोटेंशियल आता है, एक्शन पोटेंशियल कहां से आएगा? अगर आप देखेंगे कि ये हमारा है स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड के एंटीरियर हॉर्न से मोटर न्यूरॉन जाता है। कौन सा मोटर न्यूरॉन जाता है? अल्फा मोटर न्यूरॉन, और यहां ये मसल को जाकर सप्लाई कर रहा होता है, ओके। तो जब स्टिमुलस आता है और एक्शन पोटेंशियल जनरेट होता है, तो action potential generated at the motor neuron it passes The through the motor neuron. Then यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा नर्व और मसल के बीच में neuromuscular junction. So that action potential passes to the neuromuscular junction. Neuromuscular junction पे क्या होगा, इस एसिटाइलकोलिन सिक्रीट होगा। तो यहाँ पर सारी न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की एक्टिविटीज पहले होंगी। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में एसिटाइलकोलिन सिक्रीट होगा, एसिटाइलकोलिन कहाँ जाएगा, एसिटाइलकोलिन जाएगा आपका मसल की मेम्ब्रेन पे, सार्कोलेमा पे, ओके। और सार्कोलेमा पे अगेन एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो, मतलब, अ, स्प्रेड होगा, और then this action potential goes to the T tubules, जो हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि मसल्स के अंदर एक्शन पोटेंशियल को ले जाने के लिए टी ट्यूब्यूल्स होती हैं। तो मसल की मेम्ब्रेन पर तो यहाँ से आ गया एक्शन पोटेंशियल, लेकिन मसल के अंदर डीप में कहाँ से जा रहा है, टी ट्यूब्यूल्स के थ्रू जा रहा है। और टी ट्यूब्यूल्स से फिर जो आपकी टर्मिनल सिस्टर्नी है वहाँ से कैल्शियम सिक्रीट होता है, और, अ, सॉरी, वहाँ क्या होता है, कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस होते हैं, वहाँ होता है ryanodine receptors on the terminal cisternae, और फिर वो क्या करता है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम को रिलीज कराता है, and that calcium binds with the troponin की सी यूनिट से, इस ट्रोपोनिन की सी यूनिट से वो कैल्शियम बाइंड होता है। जैसे ये बाइंड होता है वैसे ही कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होते हैं इस ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन में, ट्रोपोनिन में भी ट्रोपोमायोसिन में भी। और इस कॉन्फॉर्मेशनल चेंज होने से ये जो एक्टिव साइट पर बाइंड हो रखा था ट्रोपोमायोसिन, ये हट जाता है और अपनी ग्रूव में पहुँच जाता है, क्योंकि एक्टिन के बीच में ये जो एक्टिन के दो फिलामेंट्स हैं इनमें आपस में ग्रूव बनी होती है, तो ये इस एक्टिव साइट से हटके या बाइंडिंग साइट से हटके एक्टिन की ये ग्रूव में चला गया, हट गया वहाँ से एक तरह से। जब ये वहाँ से हट गया तो ये अब एक्टिव साइट फ्री हो गई। अब जो मायोसिन हेड इन पे नहीं बाइंड हो पा रहा था बाइंडिंग साइट पे, अब मायोसिन हेड इस बाइंडिंग साइट पे बाइंड हो गया, ओके। यहाँ पर ये बाइंड हुआ ऑन दी एक्टिव साइट्स। अब जैसे ही यहाँ पर बाइंड हुआ तो क्या होगा, अब आप इधर देखिए, ये तो होगी रेस्टिंग कंडीशन इस डायग्राम में। ये यहाँ पर जैसे कैल्शियम आया एक्शन पोटेंशियल के थ्रू, ये आपका बाइंड हो गया। बाइंड हुआ तो इसने क्या बनाया, cross bridges formation. Cross bridge कहाँ होते हैं, मायोसिन के हेड पे होते हैं और जो कि एक्टिन के साथ बाइंड करके क्रॉस ब्रिज बनाते हैं। तो ये यहाँ पर क्रॉस ब्रिज बन गए। उसके बाद क्या होगा, जैसे ये यहाँ पर बाइंड हुआ दो चीजें होंगी, जो एडीपी एंड इनऑर्गेनिक फॉस्फेट यहाँ पर हेड पर बाइंड हो रखा था वो अब रिलीज हो जाएगा। तो जब पीआई रिलीज होगा यानी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट यहाँ इसके हेड से रिलीज होगा तो पावर स्ट्रोक होगा। पावर स्ट्रोक क्या होता है, पावर स्ट्रोक ये होता है जो 90 डिग्री एंगल पर था पहले, जो है ना ये 90 डिग्री एंगल पर था मायोसिन का head with the full, uh, myosin molecule. अब ये क्या करेगा, ये यहाँ पर 45 डिग्री पे रोटेट होता है। तो अब पहले 90 डिग्री का एंगल था या इस हेड के साथ पूरी मॉलिक्यूल का, अब ये 45 डिग्री के एंगल पे चला गया है, थोड़ा सा ऐसे मूव होने लगता है। और जब ये 45 जैसे यहाँ पर अटैच था तो ऐसे मूव होता है, जब ये ऐसे मूव होगा तो साथ में अपने एक्टिन फिलामेंट को स्लाइड करेगा। जैसे मैंने बताया था आपको अभी कि ये जैसे यहाँ पर ये आपका एक्टिन है और ये मायोसिन है, ये पहले ऐसे अटैच था, ठीक है। फिर जब इनऑर्गेनिक फॉस्फेट इसमें से रिलीज हुआ तो ये आपका थोड़ा सा ऐसे बाइंड हो गया, ऐसे बाइंड हुआ। लेकिन जब ये ऐसे बाइंड होगा तो ये एक्टिन फिलामेंट को भी अपने साथ मूव करा लेगा, ठीक है, ऐसे। अब ये अटैच है यहाँ पर, मूव तो करा लिया इसने, लेकिन अब जो एडीपी मॉलिक्यूल है वो भी रिलीज हो जाता है यहाँ से। अब एडीपी रिलीज हो जाता है तो it leaves the actomyosin in the rigid state, यानी कि पीआई ने तो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, एक तो, अ, जो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट रिलीज हुआ उसने इसको पावर स्ट्रोक दिया जिससे एक्टिन मूव किया। एडीपी रिलीज हुआ, उसने क्या किया, जो ये एक्टिन मायोसिन का कॉम्प्लेक्स है, ये मायोसिन है ये एक्टिन है, इनका जो कॉम्प्लेक्स है अब ये ऐसे रिजिड कंडीशन में आ गया कि ये दोनों आपस से डिटैच नहीं हो पा रहे, यानी ये आपस में मूव तो हो गया लेकिन अब हट नहीं पा रहे। अब हटने के लिए क्या चाहिए, यानी डिटैचमेंट के लिए क्या चाहिए, फिर से एक नया एटीपी आकर इस मायोसिन हेड पे लगेगा, जो कि एटीपी जो है नया एटीपी फिर से मायोसिन हेड पे लगेगा, तभी ये आपस में से रिलीज हो पाएंगे, तभी डिटैचमेंट हो पाता है। क्योंकि जैसे एटीपी लगेगा, अब इस मायोसिन हेड की एक्टिन के साथ जो एफिनिटी थी, जो अटैचमेंट होने की कैपेसिटी थी, जो लव था, वो हट गया, वो कम हो गया, तो फिर ये इस पे से डिटैच हो जाता है। और उसके बाद क्या होगा, अगेन क्योंकि मायोसिन हेड में एटीपीएज एक्टिविटी है, यानी हाइड्रोलाइज करने की शक्ति है, तो क्या करेगा ये एटीपी से फिर से एडीपी और पीआई में कन्वर्ट करके रखेगा। जैसे कन्वर्ट करेगा फिर से ये 90 डिग्री पे आ जाएगा, और इस कंडीशन को अगेन हम कहेंगे एनर्जाइज्ड स्टेट। तो पहले एटीपी एडीपी पीआई में कन्वर्ट होके रखा रहता है वहां पे रेस्टिंग कंडीशन में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें लगता है कि एटीपी एनर्जी दे रहा है तो ये कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में होगा, लेकिन नहीं, ये पहले ही एटीपी एडीपी और पीआई में कन्वर्ट होके वहां पर रखा रहता है, हेड पर अटैच रहते हैं दोनों चीजें। और ये एटीपी जब हाइड्रोलाइज होता है तो ये, अ, आपके जो मायोसिन हेड है उसको ऐसे रोटेट करता है कि वो 90 डिग्री एंगल पे आ जाए, और इसको कुक्ड स्टेट ऑफ हेड और एनर्जाइज स्टेट कहते हैं। और ये तभी रिलीज होते हैं जब आपका एक्शन पोटेंशियल आया, कैल्शियम से बाइंड हुआ, और ये आपका तब एक पावर स्ट्रोक देता है। और दूसरा कंडीशन में वहाँ क्या होता है, लेकिन ये रिजिड कंडीशन में है, फिर से एक नया एटीपी आएगा तभी डिटैचमेंट हो जाएगा। अब ये cycle attachment detachment attachment detachment cycle चलती रहती है और ये एक्टिन धीरे धीरे मूव होता रहता है, क्योंकि पहले सपोज करिए ऐसे हुआ, थोड़ा सा मूव कराया, अभी वापस गया तो दूसरे पे अटैच होगा, अब फिर से और थोड़ा मूव कराया, फिर तीसरे पे जाएगा, फिर से मूव कराया। तो इस तरह से जो ये फिलामेंट्स हैं वो धीरे धीरे पास आते रहते हैं और कॉन्ट्रैक्शन होता रहता है। लेकिन अगर वहाँ पर ये स्टिमुलस कंटिन्यूअस है और कैल्शियम वहाँ पे एक प्रॉपर अमाउंट में है तो ये क्रॉस ब्रिजेस कंटिन्यूअस चलती रहती है, इसलिए डिपेंड करता है कि कितनी देर तक आपका वहाँ पर स्टिमुलस है और उसी हिसाब से फोर्स ऑफ कॉन्ट्रैक्शन जनरेट होता है। अब जब ये एक बार, जैसे ये जो मायोसिन मॉलिक्यूल होता है, एक थिक फिलामेंट में करीब 500 से 600 मायोसिन के हेड होते हैं, ओके।
और जब एक बार ये पावर स्ट्रोक होता है अप्रोक्सीमेटली 11 नैनोमीटर ये एक्टिन को मूव करा देता है, 11 नैनोमीटर। और ये अगर बहुत ही फोर्सफुल कॉन्ट्रैक्शन है तो ये जो हेड का मूवमेंट, अटैचमेंट, डिटैचमेंट हो रहा है, ये अप्रोक्सीमेटली 5 टाइम्स पर सेकेंड हो सकता है फॉर अ स्ट्रॉन्गर कॉन्ट्रैक्शन। अगर वीकर कॉन्ट्रैक्शन है तो कम भी हो सकता है, पर स्ट्रॉन्गर के लिए 5 टाइम्स पर सेकेंड हो सकता है। तो यहाँ 505, यहाँ पर 5 अगेन 5 टाइम्स और उसका डबल अप्रोक्सीमेटली 10 टू 11 नैनोमीटर ये इसको मूव करा रहा है। That is important. अब क्या होता है कि नॉर्मल कंडीशन में जो रेस्टिंग कंडीशन है, ये वाली जो कंडीशन है when resting, resting में भी अगर आप देखेंगे तो क्या होता है कि ऐसा होता है कि जो क्रॉस ब्रिजेस है, सारे क्रॉस ब्रिजेस एक साथ नहीं बनते, जो भी वहां पर एक्टिन मायोसिन है उसमें क्या होता रहता है कि कुछ एक्टिन मायोसिन ने क्रॉस ब्रिजेस बना रखा है, कुछ पावर स्ट्रोक के टाइम पे है, कुछ रेस्टिंग कंडीशन में है। जो पावर स्ट्रोक वाले हटते हैं तो जो रेस्टिंग वाले हैं वो आपके पावर स्ट्रोक देते हैं। तो मतलब जो मसल्स है ना वो कंटिन्यूस काम करती थी, थकती नहीं है वो। और रेस्टिंग कंडीशन में भी कुछ क्रॉस ब्रिजेस बने रहते हैं, जिसकी वजह से एक वहां पर एक पार्शियल कॉन्ट्रैक्शन स्टेट डेवलप हुई रहती है मसल में, जिसको हम कहते हैं टोन। अगर आप ध्यान से देखेंगे जो हमारी मसल्स होती हैं वो थोड़ी हार्ड है। देखो अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर एक मसल्स में आपको छू के देखेंगे बहुत फ्लैबी नहीं है, एक हार्डनेस है, मतलब एक partial state of contraction state में हमारी नॉर्मल मसल्स होती हैं और उसी को हम कहते हैं tone of muscles, and that is very important for our posture, for our body muscles to maintain a status. Okay, तो ये इसलिए है कि रेस्टिंग में भी कुछ क्रॉस ब्रिजेस बने हुए हैं। अब ये जब अगर अब क्या होगा, ये कॉन्ट्रैक्शन हो गया है, अब रिलैक्सेशन कैसे होगा? तो रिलैक्सेशन क्या होता है कि वहां पे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, जो आपकी एंडोप्लाज्मिक वहां पर रेटिकुलम है जिसको हम कहते हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, उस सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे एक होता है सरका। सरका क्या होता है? It is a calcium ATPase, sarcoplasmic endoplasmic reticulum calcium ATPase. वो क्या करते हैं, जो कैल्शियम अब है उस कैल्शियम को वापस इसमें भेज देता है, जो वहां पर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वापस कैल्शियम भेज देता है। और जब वापस कैल्शियम चला जाएगा तो जो एक्टिन मायोसिन है सब वो वापस क्रॉस ब्रिजेस नहीं बनेंगे और ये रिलैक्स हो जाएगी मसल। तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है रिलैक्सेशन के लिए। और क्योंकि ये कैल्शियम एटीपीएज है, यानी कि ये भी एक्टिव प्रोसेस है, इसलिए रिलैक्सेशन में और कॉन्ट्रैक्शन में दोनों में ही हमें एनर्जी चाहिए होती है, यानी ATP is required for contraction as well as for relaxation. और कॉन्ट्रैक्शन में देखेंगे तो आपको दो बार एटीपी चाहिए, एक बार आपको शुरुआत में ही एटीपी अटैच होकर बैठा हुआ है, ठीक है, और फिर डिटैचमेंट के लिए हमें ये फिर से चाहिए एटीपी, ठीक है।
और जब हमारी, जब क्या होता है कि डेथ हो जाती है किसी की, तो थोड़े टाइम बाद ना बॉडी स्टिफ होने लगती है। तीन से चार घंटे में बॉडी में एक स्टिफनेस आनी शुरू हो जाती है और जो कि लगभग बारह घंटे के आसपास में पूरी तरह से स्टिफ हो जाती है बॉडी। उसका रीज़न क्या होता है कि बॉडी में जो सेल्स हैं, सेल्स क्योंकि डाई होने लगी है, अब सेल्स जो डाई हो रहे हैं, सेल्स का जो एटीपी है वो लॉस हो रहा है, तो जो ये क्रॉस ब्रिजेस फॉर्म हो रहा है, कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट है, वो कॉन्ट्रैक्टेड स्टेट में ही रह जाता है, रिलैक्स नहीं हो पाती, क्योंकि रिलैक्सेशन के लिए भी एटीपी चाहिए। इसलिए बॉडी जो है एक सस्टेन कॉन्ट्रैक्शन की कंडीशन में ही रह जाती है, जिसको हम लोग बोलते हैं राइगर मोर्टिस, यानी कि मरने के बाद जो हार्डनेस है, जो रिजिडिटी डेवलप हो रही है, that is rigor mortis. Okay, so अब हम, ये तो हो गया हमारा पूरा overall contraction mechanism, sliding filament theory. अब इसी से हम पूरी एक इसको एक एरो डायग्राम के फॉर्म में बनाएंगे कि ये किस तरीके से हमने जो कॉन्ट्रैक्शन पढ़ा है ये किस तरीके से हो रहा है। अब ये है हमारा न्यूरॉन, मोटर न्यूरॉन, और ये है मसल। तो अगर आप कॉन्ट्रैक्शन मैकेनिज्म पूरा देखें तो सबसे पहले क्या होगा, न्यूरॉन से एक एक्शन पोटेंशियल आ रहा है, तो action potential travel in motor neuron, और वो मोटर न्यूरॉन कौन सा है, अल्फा मोटर न्यूरॉन। उसके बाद न्यूरॉन और मसल के बीच में क्या आ रहा है, neuromuscular junction. So action potential passes into neuromuscular junction, NM junction. अब आप, अगर आपको याद हो कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन की जो मैकेनिज्म थी वो क्या होता है कि यहाँ पे ये नर्व का पार्ट होता है न्यूरॉन का, और यहाँ पे हमारा मसल्स का पार्ट होता है। तो जब एक्शन पोटेंशियल यहाँ आता है, यहाँ पे क्या सिक्रीट होता है, एसिटाइलकोलिन। और एसिटाइलकोलिन के लिए यहाँ पर रिसेप्टर्स होते हैं which are N M receptors. जब ये एन एम रिसेप्टर्स स्टिमुलेट होते हैं तो फिर इसके बाद अंदर मैकेनिज्म होती है और ये एक्शन पोटेंशियल आपका मसल्स में फैल जाता है। तो action potential passes into neuromuscular junction, acetylcholine release, then there is N M receptors on muscle end plate, यानी कि जो मसल की प्लेट होती है ना, इसको मसल एंड प्लेट बोलते हैं। Then there is a spread of action potential in sarcolemma. पूरी मसल की जो मेम्ब्रेन होती है इसको हम सार्कोलेमा बोलते हैं, उस पर ये आपका स्प्रेड हो गया है एक्शन पोटेंशियल। अब मसल्स के ऊपर ऊपर नहीं डीपर कैसे जाएगा ये, तो हमने यहाँ पर पढ़ा था क्या होता है, यहाँ पर टी ट्यूब्यूल्स होती है।
T tubules are extensions of plasma membrane यानी सार्कोलेमा, जिसमें कि कौन सा फ्लूइड होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है। तो टी ट्यूबुल्स का काम होता है एक्शन पोटेंशियल को अंदर पहुंचाना। So action potential spreads to deeper portion of the muscle fiber by T tubules. Okay, अब आपको याद हो कि टी ट्यूब्यूल्स में यहाँ पर DHPR रिसेप्टर्स होते हैं, डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर्स। ये इनमें कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस होते हैं। फिर ये क्या कराते हैं, जो राइनोडीन यहाँ पर DHPR रिसेप्टर होते हैं, ये क्या है आपका टर्मिनल सिस्टर्नी। इस टर्मिनल सिस्टर्नी पर यहाँ होते हैं राइनोडीन रिसेप्टर्स। तो ये राइनोडीन रिसेप्टर्स भी कॉन्फॉर्मेशनल चेंजेस होते हैं और यहाँ पर क्या रिलीज होता है, कैल्शियम रिलीज होता है। तो ये स्प्रेड हुआ, डाईहाइड्रोपायरिडीन रिसेप्टर्स का कॉन्फॉर्मेशनल चेंज हुआ, राइनोडीन रिसेप्टर्स का कॉन्फॉर्मेशनल चेंज हुआ, and then calcium is released. When calcium is released, what happen? It binds to C subunit of troponin. ठीक है, जब ये बाइंड होता है तो there is a conformational changes in tropomyosin. जब ट्रोपोमायोसिन में चेंजेस होते हैं, ट्रोपोमायोसिन हट जाता है वहां से, and then what happen, active binding sites of active binding sites of actin are exposed. किसके लिए है वो active binding sites for myosin, यानी मायोसिन बाइंड होना है, वो एक्सपोज होते हैं। And finally what happen, actin myosin cross bridges are form, cross bridges form, cross bridges cycle happen, and then contraction occur. And contraction का क्या होता है फिर, SERCA, sarcoplasmic endoplasmic reticulum calcium ATPase. What they do, they take calcium to sarcoplasmic reticulum, back चला जाता है, it's goes, calcium goes back to sarcoplasmic reticulum, and then what happened, relaxation occur. So this is the overall mechanism of contraction and relaxation. अब यहां से लेकर, क्योंकि ये एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो रहा है यानी कि एक्साइटेशन हो रहा है, और मसल कॉन्ट्रैक्शन तक की जो प्रोसेस है उसको हम एक स्पेशल नाम देते हैं, excitation contraction coupling. Excitation contraction coupling. ये बहुत इंपॉर्टेंट शॉर्ट नोट होता है एग्जाम के लिए और इसमें से एमसीक्यूज भी आते हैं। एक्साइटेशन कॉन्ट्रैक्शन कपलिंग है रिलेशन बिटवीन इलेक्ट्रिकल इवेंट यानी action potential to the muscle contraction यानी एक्टिन मायोसिन कॉन्ट्रैक्शन। तो यहाँ से लेके इस तरीके से आप इसको एक्साइटेशन कॉन्ट्रैक्शन कपलिंग के शॉर्ट नोट में लिख सकते हैं। और इसके बाद जो ये एक्चुअल मैकेनिज्म है actin myosin cross bridges cycle, जो भी हमने इससे पहले पढ़ा कि वो साइकिल कैसे बन रही है, ये कैसे पावर स्ट्रोक जनरेट हो रहा है, इसमें एडीपी पीआई इनका क्या रोल है, कितना एंगल पे होता है, that is actual sliding filament theory mechanism. और इसमें कौन से ये आपके बैंड्स इंक्रीज होते हैं और कौन से अनचेंज रहते हैं, that is the part of sliding filament theory. So this is overall mechanism of skeletal muscle contraction. This topic is also very important for MCQ purpose also. So thank you so much students.